हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। My dear student, आज हम क्लास बारहवीं का physics का सेकंड पेपर लेकर उपस्थित हुआ हूं और इस सेकंड पेपर में पहला चैप्टर है आपका लाइट है, जिसको बोलते हैं प्रकाश। तो हमें प्रकाश के बारे में अच्छी प्रकार से जानकारी लेना है इस वीडियो में। तो आप वीडियो के स्किप मत कीजिएगा, आप वीडियो को अच्छे प्रकार से देखते चलिएगा और नोट्स बनाते चलिएगा। ठीक, आपसे हम एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और लाइक करें। हमने कुछ ऐसे व्यक्ति को देखा है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब कर देते हैं, तो उनसे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। कम से कम एक लाइक एक कमेंट तो कर दिया करिए। जब आपके सामने वह यूट्यूब में जब थंबनेल बन के या सामने आपके आता है तो कम से कम एक लाइक एक कमेंट कर दिया, ताकि आपका जो है हमारे इस चैनल में एक तरह से सपोर्ट मिल जाए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। लिखा हुआ है प्रकाश। प्रकाश की पहली डिफिनेशन हम जान लीजिए लेते हैं। मान लीजिए कि अगर हमें किसी वस्तु को अंधेरे कमरे में देखना है या ढूंढना है तो उसके लिए मुझे किसकी ज़रूरत पड़ेगी? प्रकाश की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। तो बिना प्रकाश का कोई चीज़ आप देख नहीं सकते हैं। और वह प्रकाश वास्तव में है क्या? तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि प्रकाश एक प्रकार की विकिरण ऊर्जा है जिसकी सहायता से हमें वस्तुएं दिखाई देती हैं। सिंपल सी बात है, एक लाइन का आप इसको पढ़ते आ रहे हैं, दस में भी पढ़े होंगे, ग्यारह में तो नहीं है, लेकिन बारह में आपको फिर से बताया जा रहा है। तो प्रकाश एक प्रकार की विकिरण ऊर्जा है जिसकी सहायता से हम वस्तुओं को क्या करते हैं, देख पाते हैं। क्लियर। अब इस परिभाषा में एक शब्द है विकिरण ऊर्जा, कि वास्तव में विकिरण ऊर्जा है क्या? तो समझिए, विकिरण ऊर्जा, विकिरण ऊर्जा को अगर समझा जाए तो विकिरण ऊर्जा का मतलब होता है फैलाना। फैलाना को अगर देहात क्षेत्र में देखा जाए तो क्या होता है, छितराना। ठीक, इसी के साथ साथ आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि यह किरणों को क्या करता है, एकत्रित करता है। किरणों को एकत्रित करना, तरंग के रूप में रूप में उत्सर्जित करना, ये सब घटना जब घटित होता है तो इसी को बोला जाता है विकिरण। इसीलिए इसे बोला गया कि प्रकाश एक प्रकार की क्या है, विकिरण ऊर्जा है। अब हमारे पास बहुत सारे ऊर्जा होते हैं। क्या ऊर्जा वह फैलाता है, छितराता है, किरणों को एकत्रित करता है, तरंग के रूप में उत्सर्जित करता है? नहीं ना। लेकिन ये प्रकाश एक ऐसी ऊर्जा होती है कि जो ये सब घटनाएँ करती हैं, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, विकिरण ऊर्जा पड़ गया। समझ में आ गया कि प्रकाश एक प्रकार की विकिरण ऊर्जा क्यों है, इसी कारण है। ठीक, अब आगे हम देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ प्रकाश स्रोत। क्या लिखा है? प्रकाश स्रोत, जिसको हम लोग इंग्लिश में कहेंगे लाइट सोर्सेज कहेंगे। अब प्रकाश स्रोत जो होता है वह आपको ये बताया गया कि वह वस्तु जो प्रकाश उत्सर्जित करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाश स्रोत कहते हैं। फिर से देखिए, वह वस्तु या पदार्थ जो प्रकाश उत्सर्जित करता है उसे प्रकाश स्रोत कहते हैं। जैसे सूर्य हुआ, तारा हुआ, चंद्रमा हुआ, विद्युत बल्ब हुआ, मोमबत्ती हुआ और जुगनू हुआ। तो सूर्य भी आपका क्या करता है, ये भी प्रकाश स्रोत ही है। तारा भी क्या है, प्रकाश स्रोत है। चंद्रमा भी क्या है, प्रकाश स्रोत है। और विद्युत बल्ब भी क्या है, प्रकाश स्रोत है। जलती हुई मोमबत्ती भी क्या है, प्रकाश स्रोत है। जुगनू भी क्या है, प्रकाश स्रोत है। अब ये सब जो हमारे सामने एग्जाम्पल है सब प्रकाश स्रोत, ये प्रकाश स्रोत दो भागों में बांट दिया गया है कि इसमें से सूर्य कौन सा प्रकाश स्रोत में आएगा, चंद्रमा कौन से प्रकाश स्रोत में आएगा। है तो ये सब पूरे टोटल प्रकाश स्रोत ही हैं, लेकिन इन्हीं प्रकाश स्रोतों को दो टुकड़े में बांट दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर है कि प्रकाश स्रोत दो भागों में बांटा गया है। पहला है दीप्त प्रकाश स्रोत। कैसा स्रोत है? दीप्त, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में लुमिनियस सोर्सेज बोलते हैं। तो दीप्त प्रकाश स्रोत उसे कहा जाता है कि जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करता है, यानी वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न करता है उसे हम लोग कहते हैं दीप्त प्रकाश स्रोत कहते हैं। जैसे सूर्य हुआ, तारा हुआ, जुगनू हुआ, विद्युत बल्ब हुआ, जलती मोमबत्ती हुई, ये सब एग्जाम्पल क्या है आपके दीप्त प्रकाश स्रोत हैं। और ये सब पूरे एग्जाम्पल जो हैं ये सब स्वयं प्रकाश उत्पन्न करता है। जो सूर्य है ना, वो स्वयं प्रकाश ही उत्पन्न करता है, वह किसी की सहायता से उत्पन्न नहीं करता है। आगे दिया है तारा, तारा भी स्वयं प्रकाश उत्पन्न करता है, ये किसी दूसरे की सहायता से प्रकाश उत्पन्न नहीं करता है। जुगनू भी उसी प्रकार है कि ये भी स्वयं प्रकाश उत्पन्न करता है, किसी दूसरे की सहायता नहीं लेता है। लेकिन अभी इसमें बहुत सारे कहानियां हैं जुगनू के बारे में, अलग-अलग मतभेद है कि ये बिना किसी की सहायता से प्रकाश से उत्पन्न नहीं कर सकता है। लेकिन अभी हम बताएंगे जुगनू के बारे में। इसी प्रकार विद्युत बल्ब है, जलती हुई क्या है, मोमबत्ती है। तो देखिए सूर्य के बारे में तो आप जानते ही होंगे, क्योंकि इसमें क्या होता है कि परमाणु के नाभिक में भाग लेता है वन एच टू और प्लस वन एच थ्री, मतलब ड्यूटेरियम और ट्राइटेनियम, ये दोनों मिलकर क्या करते हैं, हीलियम का निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं? हीलियम का निर्माण करते हैं। तो वहां पर क्या होता है कि सूर्य में ऊर्जा तैयार होती है, और जब सूर्य में ऊर्जा तैयार होती है तो एक प्रकार की विशेष चमक निकलती है, जिसे हम लोग कहते हैं कि सूर्य क्या करता है, चमकता है, और सूर्य स्वयं प्रकाशमय होता है। ठीक, क्लियर हो गया। इसी प्रकार हम जुगनू पे चलते हैं। क्या लिखा है? जुगनू। अब जुगनू के बारे में बहुत सारे अनसुनी कहानियां हैं, तो जुगनू के बारे में समझिए कैसे। जुगनू है ना, जुगनू चमकने का यानी जुगनू चमकने का कारण कई है। पहला कारण है कि ये नर और मादा को, यानी नर और क्या है, मादा, जुगनू को आकर्षित करता है। यानी नर जो है, नर जुगनू मादा जुगनू को क्या करता है, आकर्षित करता है, आकर्षित करता है और भोजन को, अपने लिए भोजन को क्या करता है, तलाशता है। एक कारण हो गया। दूसरी रीजन इसका होता है कि यह क्या करता है कि दूसरे के साथ संभोग करने के लिए चमकता है। दूसरे के साथ क्या करता है, यानी वे, यानी जुगनू क्या करता है कि दूसरे के साथ क्या करता है, संभोग करने के लिए क्या करता है, चमकता है। तीसरा रीजन इसका होता है कि रात में सुरक्षा प्रदान करने के लिए, रात में सुरक्षा के लिए क्या करता है, चमकता है। ये सब आपके अलग-अलग प्रकार के लोग कारण बताए हैं कि नर जुगनू मादा जुगनू से आकर्षित होता है इसलिए चमकता है। फिर उसके बाद बोला गया है कि जो जुगनू होते हैं वो आपस में संभोग करते हैं तब चमकते हैं। फिर अगला बताया गया कड़ी कि रात में सुरक्षा के लिए वह क्या करते हैं, चमकते हैं। ठीक, लेकिन आगे और भी चीजें बताई गई हैं जुगनू के बारे में कि बायोलॉजी में ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जुगनू के उदर गुहा में, किसमें बोला गया है, जुगनू के उदर गुहा में या उदर क्षेत्र में जो होता है उसमें आपका तीन प्रकार का तत्व पाया जाएगा। एक पाया जाएगा कैल्शियम, फिर पाया जाएगा आपका इसमें ऑक्सीजन, और एटीपी। ध्यान दीजिएगा, कैल्शियम, ऑक्सीजन और एटीपी। एटीपी मतलब हो जाएगा एडिनो ट्राइफॉस्फेट। मतलब जुगनू का जो उदर है, उदर का क्षेत्र है, उस क्षेत्र में कहा जा रहा है कि कैल्शियम, ऑक्सीजन और एडिनो ट्राइफॉस्फेट के साथ एक प्रोटीन बनता है। क्या बनता है? प्रोटीन। उस प्रोटीन का नाम है लूसीफेरिन। क्या नाम है? लूसीफेरिन। और लूसीफेरिन जब बनता है तो इसी लूसीफेरिन की एक रासायनिक प्रक्रियाएं होती हैं और इसी के कारण जुगनू क्या होता है? चमकता है। तो I hope आपको समझ में आ गया कि जुगनू क्यों चमकता है। कई कारण मिले, नर जुगनू मादा जुगनू से आकर्षित होता है तब चमकता है, और उसके बाद जुगनू आपस में संभोग करते हैं तब चमकते हैं। रात में जुगनू क्या करता है? अपने सुरक्षा के लिए चमकता है। फिर अगला पॉइंट बोला गया बायोलॉजी में कि जुगनू के उदर गुहा में या उदर क्षेत्र में कैल्शियम, ऑक्सीजन, एडिनो ट्राइफॉस्फेट का एक प्रोटीन बनता है। उस प्रोटीन का नाम है लूसीफेरिन। और ये लूसीफेरिन ये तीनों मिलकर एक रासायनिक प्रक्रिया करते हैं और उसी रासायनिक प्रक्रिया करने के कारण एक विशेष प्रकार की चमक निकलती है और हम इसीलिए कहते हैं कि जुगनू क्या होता है? चमकता है। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। शॉर्ट स्क्रीन लेना तो ले सकते हैं। हो गया, समझते चलिए आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होगा, कठिन नहीं है, सब पढ़े हुए हैं आप। आगे है अदीप्त प्रकाश स्रोत। अदीप्त प्रकाश स्रोत को बोलते हैं नॉन ल्यूमिनस सोर्सेज बोलते हैं, यानी वे प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं करते हैं, जैसे चंद्रमा और क्या है कांच। तो चंद्रमा जो है, ये चंद्रमा आपका क्या है? अदीप्त प्रकाश स्रोत है, क्योंकि चंद्रमा सूर्य के प्रकाश की सहायता से चमकता है। और कांच भी है, ये कांच अगर रख दिया जाए तो स्वयं चमकेगा नहीं जब तक उस पर कोई दूसरा सहायता नहीं करेगा, दूसरी प्रकाश नहीं डाली जाएगी तब तक वह चमकेगा नहीं। इसलिए समझ में आ गया कि अदीप्त प्रकाश स्रोत क्या था, वो प्रकाश स्रोत जो स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं करता है। ठीक, एक इसके बाद हम चलेंगे प्रकाश का गुण। लेकिन प्रकाश के गुण से पहले एक चीज और ध्यान दीजिएगा, प्रकाश स्रोत के बारे में दो चीजें और हम बताना चाहते हैं आपको। वो चीजें बहुत अच्छी है, शायद आपको पता भी हो या ना पता हो। हमारे पास प्रकाश स्रोत का एक दो भाग होता है, एक और प्रकाश स्रोत, क्या लिखे हैं? प्रकाश स्रोत, प्रकाश के गर्म स्रोत। ध्यान दीजिएगा क्या लिखे हैं, प्रकाश के गर्म स्रोत, और एक होता है प्रकाश के ठंडे स्रोत। क्या आपको पता है कि प्रकाश के गर्म स्रोत क्या है, प्रकाश के ठंडे स्रोत क्या है? नहीं पता तो समझिए क्या है। सिंपल सी बात है इसकी कि प्रकाश के गर्म स्रोत किसे कहा जाता है। सिंपल सी बात है कि जब प्रकाश के साथ उष्मा दे, क्या दे, प्रकाश के साथ आपको क्या मिले, उष्मा मिले, है ना। यानी जिस प्रकाश के साथ आपको उष्मा मिलती है, जैसे एक दीपक है, एक मोमबत्ती है, जब मोमबत्ती को जलाएँगे, जब दीपक को जलाएँगे तो वो तो प्रकाश तो देगा, लेकिन उसके साथ साथ आपको क्या देगा, उष्मा भी देगा, इसलिए उसे कहा जाएगा प्रकाश के गर्म स्रोत। और प्रकाश के ठंडे स्रोत क्या होते हैं? प्रकाश के ठंडे स्रोत में ये होता है कि जो केवल प्रकाश देता है, जो केवल क्या देता है आपको, जो केवल प्रकाश देता है और उष्मा नहीं देता है, और उष्मा नहीं देता है। ध्यान दीजिएगा, प्रकाश के ठंडे स्रोत क्या हैं? कहा जा रहा है कि जो केवल प्रकाश देते देते हैं और उष्मा नहीं देते हैं, उसे कहा जाता है प्रकाश के ठंडे स्रोत। जैसे टॉर्च, क्या है टॉर्च? तो टॉर्च केवल आपको प्रकाश दे सकता है, आपको उष्मा नहीं दे सकता है। इसलिए आपको ये पॉइंट समझ में आना चाहिए, और शायद हमको लगता है कि आपको ये समझ में आ गया है कि प्रकाश के गर्म स्रोत कौन है और प्रकाश के ठंडे स्रोत कौन है। तो प्रकाश के गर्म स्रोत क्या होते हैं? जो प्रकाश के साथ आपको उष्मा देता है। प्रकाश के ठंडा स्रोत क्या है? जो केवल आपको प्रकाश देता है, उष्मा नहीं देता है। ठीक, क्लियर हो गया? लिखना तो लिख सकते हैं आप, हो गया। चलिए आगे अब चलते हैं। देखिए अब हम पढ़ेंगे प्रकाश का गुण, प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट। अब प्रकाश के गुण देखिए सामने दिखाई दे रहा है कितने प्रकार के गुण हैं, जितना उसका गुण बताया जाए हो उतना कम ही रहेगा। चलिए सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि प्रकाश सीधी रेखा में क्या करती है, गमन करती है। याद करते चलिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। प्रकाश का पहला गुण है कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। ठीक, प्रकाश कोई भी प्रकाश रहेगा, अगर एक टॉर्च हम बना दें तो इस टॉर्च से जो रोशनी निकलेगी, जो प्रकाश निकलेगी, वो कैसे निकलेगी? सीधा ही निकलेगी। देखिए ध्यान से, है ना, सीधा ही निकल रही है। इससे स्पष्ट होता है कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। दूसरा पॉइंट है कि प्रकाश के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। मतलब जब प्रकाश यहाँ से निकला है, यहाँ तक पहुँचा है, तो क्या किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ी है? नहीं। तो आप कहिएगा कि प्रकाश के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तीसरी पॉइंट है कि प्रकाश निर्वात व वायु में गमन करती है। प्रकाश निर्वात व वायु में क्या करती है? गमन करती है। निर्वात का मतलब एक जैसे शीशे का जार है, ये किसका जार है, शीशे का या कांच का ऐसे जार बना है, इसमें से भी प्रकाश क्या करती है, गमन कर जाती है। तो इससे स्पष्ट होता है कि प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकती है और वायु है तो वायु में भी क्या करती है, गमन करती है। ठीक, अगला पॉइंट है कि प्रकाश पारदर्शी माध्यम में से गुजर जाता है। तो ये जो कांच है ये पारदर्शी माध्यम है। कैसा माध्यम है, पारदर्शी माध्यम है, और पारदर्शी माध्यम होने के कारण यह प्रकाश आर पार हो गया। ठीक, चौथा गुण समझ में आया, प्रकाश विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। यानी प्रकाश जो है विभिन्न माध्यमों, भिन्न विभिन्न माध्यमों का मतलब अलग अलग माध्यम में उसकी चाल क्या होती है, अलग अलग होती है। बता रहे हैं कैसे, ध्यान दीजिए यहाँ पर कैसे उसकी अलग अलग चाल होती है। जैसे मान लीजिए सबसे पहले हम लेते हैं वायु, तो वायु में प्रकाश की चाल, वायु में प्रकाश चाल होता तीन गुणे दस के घाते आठ मीटर प्रति सेकंड। क्लियर हो गया। इसके बाद यहाँ पर ध्यान देना है, वायु में चाल इतनी होती है। फिर उसके बाद अगर हम देखें देखें तो जल में भी होता है। जल में प्रकाश की चाल जो होती है वह कितनी होती है, तो जल में प्रकाश की चाल जो होती है वो होती है दो दशमलव दो पाँच गुणे दस के घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। उसके बाद कांच में प्रकाश की चाल, तो कांच में प्रकाश की चाल होती है दो गुणे दस के घाते आठ मीटर प्रति सेकंड। हो गया ना। उसके बाद कांच के बाद आता है तारपीन का तेल, तारपीन का तेल, तारपीन तेल में प्रकाश की जो चाल चाल होती है वह होती है दो दशमलव जीरो चार गुणे दस के घाते आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। क्लियर हो गया ना। उसके बाद इसी प्रकार अलग अलग माध्यमों में प्रकाश की चाल क्या होती है, अलग अलग होती है। वायु भी माध्यम है, जल भी माध्यम है, कांच भी माध्यम है, तारपीन का तेल भी माध्यम है। तो वायु, जल, कांच, तारपीन का तेल ये अलग अलग है, इसी को बोलेंगे विभिन्न माध्यमों में, विभिन्न माध्यमों में उसकी चाल क्या होती है, अलग अलग होती है। तो इससे स्पष्ट होता है कि प्रकाश विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। छठवां गुण है कि प्रकाश चिकने पृष्ठ पर परावर्तित होता है। कैसे? ये मान लीजिए चिकना पृष्ठ है और चिकने पृष्ठ के बाद इस पे जब प्रकाश गिरती है तो गिरने के बाद यह इसका अधिकांश भाग उसी माध्यम से वापस चली जाती है। इसी को बोलते हैं कि प्रकाश चिकने पृष्ठ पर परावर्तित होती है। तो गिरने वाली किरण को बोलते हैं आपतित और वापस जाने वाली किरण को बोलते हैं परावर्तित। तो ये भी प्रकाश का गुण हो गया। ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। अगला पॉइंट है कि प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में गमन करता है।
प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में क्या करता है, गमन करता है। हमने केवल किताब में ऐसे लिखा देखा है, हमने ऐसे केवल पढ़ लिया है कि प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में चलती है, लेकिन हमें ये वास्तविकता नहीं कि वास्तव में कैसे हम पता करें कि सही बात है कि प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में गमन करती है। तो देखिए हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं, समझिएगा। ये चाल नोट हो गया था सबका, चलिए ठीक है, अच्छे से समझिएगा। हम एक आपको एग्जाम्पल समझाने का प्रयास कर रहे हैं एक उदाहरण के द्वारा। प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में गमन करती है। आज हम इसी पर डिस्कस करेंगे कि वास्तव में प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में कैसे गमन करती है। चलिए इसके लिए हम क्या करते हैं, देखिए ये मान लीजिए है, ये मान लीजिए पृथ्वी है, क्या है, पृथ्वी है। क्लियर समझ में आ रहा है ना? ये क्या है, पृथ्वी है। और पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल होता है। क्या होता है, वायुमंडल। ध्यान दीजिएगा, पृथ्वी के ऊपर, थोड़ा सा इसको और बड़ा बना देते हैं, ये मान लीजिए पूरा टोटल पृथ्वी है और पृथ्वी के ऊपर क्या है, वायुमंडल है। क्लियर हो गया? और वायुमंडल हो गया, ठीक, क्लियर। और वायुमंडल के ऊपर मैंने मान लीजिए यहाँ पर सूर्य बनाया और यहीं पर हमने बहुत अधिक फ्रीक्वेंसी वाला एक डीजे लगा दिया जिसकी फ्रीक्वेंसी बहुत अधिक है। क्लियर हो गया? अब यहां पर मैंने साउंड लगा दिया, ठीक। अब यहां पर क्या हो रहा है, ध्यान दीजिएगा अच्छे से आप लोग, कि यहां से सूर्य की किरणें जो है, इसको और हाईलाइट कर देते हैं, ठीक, क्लियर हो गया ना। ये पृथ्वी है और ये आपका पूरा टोटल यहां तक क्या है, वायुमंडल है, ठीक। ये पृथ्वी हो गया और ये पृथ्वी के और इसके बीच में क्या है, पूरा टोटल वायुमंडल है और यहाँ पर सूर्य हो गया और ये निर्वात है। क्या है, निर्वात। ध्यान दीजिए ये क्या है, निर्वात। निर्वात का मतलब था निह धनवात, निह का मतलब नहीं और वात का मतलब वायु, मतलब नहीं वायु, मतलब जहां पर वायु नहीं होता है उसे हम क्या कहते हैं, निर्वात कहते हैं। इसलिए निर्वात को संधि विच्छेद करेंगे तो निह धन क्या होता है, वात। निह का मतलब नहीं, वात का मतलब क्या होता है, वायु, मतलब जहां वायु नहीं है वो क्या है, निर्वात है। अब देखिए कैसे सूर्य की जब किरणें यहां से निकली है, ध्यान दीजिएगा, ये सूर्य की किरणें निकल रही है, तो यहाँ निर्वात से होकर निकली, निर्वात से होकर निकली, और निर्वात से जब होकर निकली है तो वायुमंडल से होते हुए, वायुमंडल से होते हुए कहाँ पहुँच गई? पृथ्वी पर पहुँच गई। वायुमंडल से होते हुए कहाँ पहुँच गई? पृथ्वी में पहुँच गई, पृथ्वी पर पहुँच गई। लेकिन क्या साउंड का जो वेव है, फ्रीक्वेंसी जो है, क्या इसकी तरंगे निकल कर यहाँ तक आई? नहीं आई। क्यों नहीं आई? इसके पीछे रीजन है, क्योंकि साउंड को माध्यम की आवश्यकता होती है। साउंड को क्या होती है? माध्यम की आवश्यकता होती है। जैसे मान लीजिए हमने ये माइक्रोफोन लगाया है और या मान लीजिए बोल रहे हैं, तो आप बैठे हुए हैं तो हमारी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है कि नहीं जा रही है? को इस कैसे जा रही है? क्योंकि हमारी आवाज को कौन ले जा रहा है? हमारी ध्वनि को कौन ले जा रहा है? वायु ले जा रहा है। क्लियर ना? तो यहाँ पर भी वही हाल है कि ये भी निर्वात में है, ये भी निर्वात में है, लेकिन यह निर्वात से होकर पृथ्वी पर पहुँच गई और यहाँ से इसकी तरंगे निकल कर आ ही नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि इसको किसकी जरूरत है? माध्यम की जरूरत है, और इसको माध्यम की जरूरत नहीं है। इसीलिए कहा जाता कि प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में क्या करती है? गमन करती है। ठीक, क्लियर समझ में आया ना आपको? कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपको पता कि निर्वात है, निर्वात है। मान लीजिए थोड़ी देर के लिए हम चंद्रमा पे चले जाएँ तो चंद्रमा पे तो वायुमंडल है नहीं, हम आपको देखेंगे, आप हमको देखेंगे, आप भी बोलेंगे और हम भी बोलेंगे, बस बोलेंगे, लेकिन हमारी आवाज़ आपके कान तक और आपकी आवाज़ हमारे कान तक नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि वहां पर वायुमंडल नहीं है, वहां पर हवा नहीं है। जहां पर हवा नहीं होता उसे हम क्या बोलते हैं? निर्वात बोलते हैं। लेकिन वहीं पर अगर सूर्य हो तो वह सूर्य पृथ्वी तक पहुंच आता है। क्यों? क्योंकि वह पता है आपको कि प्रकाश निर्वात से होकर भी क्या होती है? गुजरती है। और निर्वात से होकर देखिए वायुमंडल से होते हुए कहाँ पहुंच गई? पृथ्वी पर पहुंच गई। ठीक, इसलिए हम कह सकते हैं कि सूर्य का प्रकाश निर्वात होते हुए क्या हुआ कि वायुमंडल में होते हुए कहाँ तक पहुंच गई? पृथ्वी तक पहुंच गई। तो अब सूर्य निर्वात में भी क्या होती है? गमन करती है। स्पष्ट हो गया। देखिए जो हेडिंग यहाँ पर गुण लिखे हैं सब स्पष्ट हो रहा है कि इस प्रकाश निर्वात वह वायु में गमन करती है। तो यहाँ से निर्वात से भी गमन किया और यहाँ वायु से भी गमन किया। पहला ये गुण समझ में आ गया। प्रकाश सीधी रेखा में चलती है, देखिए सीधी रेखा में चलती है। प्रकाश का संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। देखिए यहाँ से लेके पृथ्वी तक आया, किसी माध्यम की जरूरत नहीं पड़ा, चला आया, स्वयं चला आया। हाँ माध्यम है, मान लीजिए वायु से होकर जो है तो माध्यम है तो आओ ना, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मुझे किसी माध्यम की जरूरत नहीं है। अगला पॉइंट है कि पारदर्शी माध्यम से गुजरता है, सही बात है। प्रकाश विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की चाल अलग अलग होती है, निर्वात में अलग है तो निर्वात और वायु में तो एक ही होता है, परंतु अगर यहीं पर कुछ अलग माध्यम होता है, जल होता तो अलग हो जाता है। ठीक, तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वह तरंग जिसको गमन करने के लिए किसी माध्यम का किसी माध्यम का होना यानी वह तरंग जिसे गमन करने के लिए किसी माध्यम का गमन होता है, है ना। तो गमन नहीं होता इसमें माध्यम के लिए, इसमें क्योंकि बताया गया कि सूर्य का प्रकाश के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो तरंग की परिभाषा आप कैसे बोल सकते हैं कि विद्युत चुम्बकीय तरंग है? हम जानते हैं कि प्रकाश निर्वात में गमन करेगा तो विद्युत चुम्बकीय तरंग होगा। सिंपल सी बात है कि अगर प्रकाश निर्वात में गमन करता है तो विद्युत चुम्बकीय तरंग होगा, जैसा कि यहाँ पर हमने समझा दिया। ठीक, I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे प्रकाश विद्युत चुम्बकीय तरंग के रूप में गमन करती है। ठीक, क्लियर, फिनिश कर दें। तो आपको हमने क्या समझाया, प्रकाश समझाया, प्रकाश स्रोत समझा दिया, प्रकाश स्रोत कितने प्रकार के होते हैं ये भी समझ गए, प्रकाश का क्या है, गुण है। अब हम प्रकाश के माध्यम पढ़ेंगे और प्रकाश की किरण पढ़ेंगे। ठीक, इसको शॉर्ट स्क्रीन लेना है तो ले लीजिए। देखिए अब क्या है, प्रकाशिक माध्यम है, जिसको इंग्लिश में कहा जाएगा ऑप्टिकल मीडियम कहा जाएगा, है ना। तो प्रकाशिक माध्यम क्या होता है कि प्रकाश जिन माध्यम से होकर गुजरता है, यानी प्रकाश जिन माध्यम से होकर गुजरता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाशिक माध्यम कहते हैं। और प्रकाशिक माध्यम तीन प्रकार के होते हैं, एक पारदर्शी माध्यम होता है, एक पारभासी माध्यम होता है और एक अपारदर्शी माध्यम होता है। तो देखिए समझिए इसको कैसे। देखिए पहला पॉइंट है कि पारदर्शक माध्यम, जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसपेरेंट मीडियम बोलते हैं, ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है पारदर्शक माध्यम। पारदर्शक का माध्यम ये होता है कि जिन माध्यमों से प्रकाश का अधिकांश भाग आर पार हो जाए, या सिंपल बोलिए जिन माध्यमों से प्रकाश आर पार हो जाए, मतलब पारदर्शक माध्यम का मतलब होता है कि प्रकाश कैसा होना चाहिए, आर पार होना चाहिए, तो उसे क्या कहते हैं, पारदर्शक माध्यम कहते हैं। जैसे इसके अंतर्गत आएगा कांच, क्या आएगा, कांच। तो कांच जो है, इसके कांच में अगर प्रकाश की किरणें गुजारी जाए तो आर पार हो जाएगा। वायु, क्लियर हो गया ना। तो पारदर्शक माध्यम ये कहता है कि जिन माध्यमों से प्रकाश आर पार हो जाए उसे हम लोग पारदर्शक माध्यम कहते हैं, जैसे कांच और क्या होता है, वायु होता है। दूसरा है पारभासी माध्यम, जिसको बोलते हैं ट्रांसलूसेंट मीडियम बोलते हैं। तो पारभासी माध्यम मतलब क्या है कि जिन माध्यमों से प्रकाश, जिन माध्यमों से प्रकाश थोड़ा थोड़ा आर पार हो, पूरा रूप पूरा ना हो, यानी जिन माध्यमों से प्रकाश थोड़ा थोड़ा आर पार हो उसे हम लोग कहते हैं पारभासी माध्यम। जैसे मान लीजिए आ जाएगा दूषित जल, कैसा जल हो जाएगा, दूषित जल हो जाएगा, है ना। दूषित जल के साथ साथ बोल सकते हैं घिसा कांच हो सकता है। ठीक, क्लियर समझ में आया। तीसरा है अपारदर्शी माध्यम। अपारदर्शी माध्यम को बोलते हैं ऑप्टिक्यू माध्यम बोलते हैं, मीडियम बोलते हैं। अपारदर्शी वैसे है कि जिन माध्यमों से प्रकाश आर पार ना हो, यानी जिन माध्यमों से प्रकाश आर और पार न हो, तो उसे लोग हम लोग क्या कहते हैं, अपारदर्शी माध्यम कहते हैं। जैसे ईंट, लकड़ी, है ना, ईटीसी कर दीजिए, ईंट हुआ, लकड़ी हुआ, इन सब पे अगर प्रकाश गुजारा जाए तो प्रकाश आर पार नहीं होगा। तो इस तरह हमने प्रकाशिक माध्यम भी समझ लिया। इसी प्रकार अब हम समझेंगे प्रकाश किरण। प्रकाश किरण को इंग्लिश में कहा जाता है लाइट रे। ठीक, अब प्रकाश किरण क्या होता है? सिंपल सी बात है कि जब प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम से, माध्यम में, जब प्रकाश की किरण किसी पारदर्शी माध्यम में एक सरल रेखा में गमन करती है, क्या बोला गया है कि जब प्रकाश, जब प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम में सरल रेखा में गमन करती है, तब प्रकाश के पथ को, प्रकाश के पथ को हम लोग क्या कहेंगे, प्रकाश किरण कहेंगे। जैसे मान लीजिए पारदर्शी माध्यम, मान लीजिए ये है वायु, क्या है, वायु है, ठीक। अब वायु से अगर यहाँ पर टॉर्च है तो इस टॉर्च से जब रोशनी निकलेगी तो यहाँ से प्रकाश सीधे से निकल रही है कि नहीं निकल रही है, निकल रही है ना। तो ये चीजें हो गया कि जब प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम में एक सरल रेखा में गमन करती है, तो ये सरल रेखा में गमन कर रही है, तो तब प्रकाश का जो ये पथ बन रहा है, यही पथ क्या कहलाता है, प्रकाश किरण कहलाता है। क्लियर समझ में आया। आगे फिर क्या रहा है कि जब प्रकाश के किरणों का जो समूह होता है, ये प्रकाश की किरणों का क्या है, ये समूह है, इस समूह को बोलते हैं प्रकाश किरण पुंज। क्या बोलते हैं, प्रकाश किरण पुंज। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब प्रकाश किरण जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार है अभिसारी प्रकाश पुंज, दूसरा है अपसारी प्रकाश पुंज, और तीसरा जो है वो है समांतर। क्या है, समांतर। तो अभी हम समांतर समझाते हैं आपको, पहले ये दोनों समझ लीजिए कि अभिसारी प्रकाश पुंज क्या होता है, अपसारी क्या होता है। सिंपल सी बात है कि अभिसारी लिखा है, क्या लिखा है, अभिसारी। अभिसारी में क्या होता है कि जब प्रकाश की समस्त किरणें किसी एक बिंदु पर मिलती है, देखिए समझिए, ये प्रकाश की समस्त किरणें किसी एक बिंदु पर मिलती है, ध्यान दीजिएगा, जब प्रकाश की समस्त किरणें किसी एक बिंदु पर मिलती है तो उसे कहा जाता है अभिसारी प्रकाश पुंज कहा जाता है। क्या कहा जाता है, अपसारी प्रकाश पुंज। जैसे एक प्रैक्टिकल लेते हैं, मान लीजिए हमारे पास एक लेंस है, क्या है, लेंस। तो यहाँ पर हम देखिए बना रहे, ये हो गया सूर्य, क्लियर हो गया। और हमने यहाँ पर इसके पास में रख दिया एक लेंस रख दिया। अब जब लेंस रखा और इसके नीचे हमने एक कागज रख दिया, क्या रख दिया? कागज। अब यहाँ पर सूर्य की जब रोशनी, देखिए सूर्य की किरणें जब निकल रही हैं, बहुत सारे ऐसे किरणें निकल रही हैं, निकल रही हैं ना, तो सूर्य की किरणें जब निकल रही हैं तो ये किसी एक बिंदु पर क्या हो रही हैं? एकत्रित हो रही हैं। पूरी सूर्य की सभी किरणें एक बिंदु पर क्या हो रही हैं? एकत्रित हो रही हैं। और एकत्रित होने के बाद यहाँ पर क्या हो रहा है कि इसका पूरा टोटल लेंस का सभी पॉइंट का बिंदु एक बिंदु पर जा रहा है, और जिससे अधिक उष्मा प्राप्त होने के कारण यह कागज क्या होने लगती है? जलने लगती है। तो हम बोल सकते हैं कि अभी सारी प्रकाश पुंज में कौन आएगा? लेंस आएगा। लेंस क्या करता है कि सूर्य की समस्त किरणों को क्या करता है? इकट्ठा करता है, और इकट्ठा करने के बाद इतनी अधिक उसके अंदर उष्मा हो जाती है कि वो कागज के टुकड़े को क्या कर सकता है? जला सकता है। तो अब सारी प्रकाश पुंज आपको समझ में आ गया कि जब प्रकाश की समस्त किरणें, समस्त का मतलब बहुत सारे किरणें, जब सन, प्रकाश की समस्त किरणें किसी एक बिंदु पर मिलती है तो ऐसे रचना को, घटना को बोलते हैं अपसारी प्रकाश पुंज। ठीक, इसमें एग्जाम्पल दे सकते हैं लेंस। दूसरा अपसारी प्रकाश पुंज क्या है? अपसारी प्रकाश पुंज है, जिसको बोलते हैं डाइवर्जेंट बीम ऑफ लाइट, इसको बोलते हैं कन्वर्जेंट बीम ऑफ लाइट। तो अपसारी प्रकाश पुंज क्या? सेम इसी का विपरीत चलेगा, इसी का क्या चलेगा? विपरीत, कि जब प्रकाश की समस्त किरणें एक बिंदु से निकलती हुई प्रतीत होती है, जब मैं बोला कि जब प्रकाश की समस्त किरणें किसी एक बिंदु से निकलती हुई क्या होती है? प्रतीत होती है। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ टॉर्च बनाया, क्या बनाया? टॉर्च। अब इस टॉर्च को बनाने के बाद यहाँ पर इसकी एक बिंदु निश्चित है, अब यहाँ से बहुत सारे ऐसे किरणें निकल रही हैं, निकल रही है ना, समस्त किरणें किसी एक बिंदु से ही तो निकल रही है। तो यही बोला गया कि जब प्रकाश की समस्त किरणें किसी एक बिंदु से निकलती हुई प्रतीत होती है तो उसे कहा जाता है अपसारी प्रकाश पुंज कहा जाता है। इसके अंतर्गत आएगा आपका बल्ब आएगा, क्या आएगा? बल्ब, जलता हुआ बल्ब आएगा, उसके बाद टॉर्च आएगा, है ना। ये सब आपके एग्जाम्पल हैं अपसारी प्रकाश पुंज का। ठीक, तीसरा पॉइंट आपका है समांतर। क्या है? समांतर। ध्यान से देखिएगा, समांतर, समांतर प्रकाश पुंज, इसको बोलते हैं पैरेलल। क्या बोलते हैं? Parallel, P A R A double L E L, beam of light. Parallel क्या होता है कि जब प्रकाश की किरणें, जब प्रकाश की समस्त किरणें एक दूसरे के क्या हो, समांतर हो। जब प्रकाश की किरणें, समस्त किरणें एक दूसरे को क्या हो, समांतर हो, समानांतर हो, तो उसे कहा जाता है समांतर प्रकाश पुंज कहा जाता है। ठीक, I hope आपको समझ में आ गया होगा कि हमने क्या-क्या सीखा। ठीक, हमने पूरी प्रकाश की हर एक चीज सीख लिया, प्रकाश सीखा, प्रकाश का स्रोत सीख लिया, प्रकाश स्रोत के बाद प्रकाश का गुण समझ लिया, प्रकाश के गुण के साथ फिर प्रकाश का माध्यम समझा, प्रकाश की किरण समझा। ठीक, क्लियर। इसके बाद अब आएंगे हम लोग प्रकाश के परावर्तन पे। शॉर्ट स्क्रीन लेना है तो ले लीजिए, नोट करना है तो कर लीजिए। देखिए अब हम लोग अध्ययन करेंगे प्रकाश का परावर्तन, reflection of light, कि प्रकाश का परावर्तन वास्तव में होता क्या है। ठीक है, तो प्रकाश का परावर्तन की प्रकार की, प्रकाश की जो परावर्तन होती है वह एक प्रकार की घटना होती है कि जब प्रकाश, जब प्रकाश किसी चिकने या पालिशदार तल पर आपतित होती है या गिरती है तो टकराकर उसका अधिकांश भाग उसी माध्यम से क्या होती है, वापस लौट जाती है। यही घटना क्या कहलाती है, प्रकाश का परावर्तन कहलाती है। ठीक, क्लियर। देखिए कैसे हम यहाँ लिख रहे हैं, जब देखिए हमने यहाँ पर लिखा कि जब प्रकाश किसी पालिशदार या चिकने सतह पर आपतित होती है तो उसका अधिकांश भाग सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौट जाता है। यही घटना प्रकाश का क्या कहलाता है, परावर्तन कहलाता है। जैसे हम एक फिगर के द्वारा समझें, देखिए हमने यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो है आपका एक परावर्तक पृष्ठ बना है। ऐसे हम कलई कर देंगे तो कलई करने पर ये जो ऊपर वाली सतह दिखाई दे रही है, ये ऊपर वाली सतह हो गई परावर्तक पृष्ठ, परावर्तक पृष्ठ है, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है रिफ्लेक्टिंग। क्या कहेंगे, reflecting, R E F L E C T I N G, reflecting surface. ठीक, क्लियर हो गया। अब हम इस परावर्तक पृष्ठ पर, जैसे लिखा है जब प्रकाश किसी पालिशदार या चिकना, तो ये जो परावर्तक पृष्ठ है ना, ये पालिशदार है और चिकना है। कैसा है, यहाँ पर लिख दिया जा रहा है चिकना।
ठीक, क्लियर हो गया। तो ये जो परावर्तक पृष्ठ है ये पालिशदार या चिकना सतह है। कह रहा कि सतह पर आपतित होती है क्या, प्रकाश आपतित होती है। मान लीजिए यहां से प्रकाश आपतित होती है, आपतित हो गई, ध्यान से देखिएगा बस। जब प्रकाश की किरण यहां से आपतित हुई, आपतित हुई ना, आपतित इसको लिखा जाएगा आपतित किरण। आपतित किरण को इंग्लिश में बोला जाएगा incident ray, I N C I D E N T, incident ray हो गया। ठीक, जब यह प्रकाश की किरण इस पालिशदार सतह पर आपतित हुई है तो आपतित होने पर परावर्तक पृष्ठ के जिस बिंदु पर ये गिरी है उस बिंदु का नाम है आपतन बिंदु। आपतन बिंदु। अब आपतन बिंदु को इंग्लिश में बोला जाता है point of incidence, point of incidence. ठीक, क्लियर हो गया, यहां तक आ गया समझ में। अब इस बिंदु से टकराया और टकरा के उसी ये माध्यम जो है ना, जिस माध्यम में आया उसी माध्यम में टकरा के क्या होगा, ऐसे वापस चला जाएगा। इसको बोलते हैं परावर्तित, क्या बोलेंगे, परावर्तित किरण। परावर्तित किरण को हम लोग इंग्लिश में कहेंगे reflected, R E F L E C T E D, reflected ray. ठीक, क्लियर हो गया। अब आपतन बिंदु से खींची गई लंब रूप रेखा, ये आपतन बिंदु से खींची गई क्या है, लंब रूप रेखा, इसको बोलते हैं अभिलंब। अभिलंब इसको एन से दर्शाएंगे, इसकी अंग्रेजी होती है नॉर्मल। क्या होती है, normal, N O R M A L, normal हो गई। क्लियर हो गया। अब यहां पर अभिलंब और आपतित किरण के बीच में एक कोण बना है, इस कोण का नाम है आपतन कोण। कैसा कोण है, आपतन कोण। और आपतन कोण को इंग्लिश में कहा जाएगा angle of incidence, angle of इंसिडेंस, इसको आई से प्रदर्शित करेंगे। और अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच में बना है परावर्तन कोण। कैसा कोण बना? परावर्तन कोण बन गया। इसको हम लोग बोलेंगे angle of reflection, angle of reflection, इसको दर्शाएँगे आर से। ठीक, क्लियर हो गया। तो हमने प्रकाश के परावर्तन का जो एक परिभाषित किया था, और प्रकाश की परावर्तन एक प्रकार की घटना घटित होती है, इसी घटना को मैंने एक फिगर में क्या किया, दर्शा दिया। अब जरा ध्यान से देखिएगा कि इसको फिगर बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक परावर्तक पृष्ठ बनाना है। वह परावर्तक पृष्ठ कैसा होना चाहिए, चिकना होना चाहिए। अब इस चिकने पृष्ठ पर जब प्रकाश की किरण यहाँ से आपतित होगी तो परावर्तक पृष्ठ के जिस बिंदु पर गिरेगी उस बिंदु का नाम हो जाएगा आपतन बिंदु, और इसी बिंदु से उसी माध्यम में क्या होगा, वापस चला जाएगा तो परावर्तित किरण हो जाएगा। और आपतन बिंदु से खींची गई लंब रूप रेखा को क्या कहेंगे, अभिलंब। और अभिलंब और आपतित किरण के बीच में कैसा कोण बन गया, आपतन कोण, एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। और अभिलंब तथा परावर्तित किरण के बीच में कौन सा कोण बन गया, परावर्तन कोण, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा, जिसे आर से दर्शाते हैं। ठीक, अब यहाँ पर कि इन फिगरों से हमें छह परिभाषाएँ पता चला, आपतित किरण, आपतन बिंदु, परावर्तित किरण, परावर्तन कोण, अपवर्तन कोण और अभिलंब। तो हम आपको समझा देते हैं एक एक परिभाषा को कैसे आपको पेपर में लिखना है। सबसे पहले देखिए क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले आपका लिखा है आपतित, आपतित किरण। ठीक, इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, लिखेंगे कि परावर्तक पृष्ठ पर गिरने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं। फिर से सुनिएगा, परावर्तक पृष्ठ पर गिरने वाली किरण को, परावर्तक पृष्ठ पर गिरने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं। क्लियर हो गया। फिर यहाँ पर कि परावर्तक पृष्ठ के जिस बिंदु पर गिरती है उस बिंदु को क्या कहते हैं, आपतन बिंदु कहते हैं। फिर से सुनिएगा, परावर्तक पृष्ठ के जिस बिंदु पर गिरती है उस बिंदु को क्या कहते हैं, आपतन बिंदु कहते हैं। फिर यहाँ पर है कि वापस लौट कर जाने वाली किरण को, टकरा कर वापस लौट कर जाने वाली किरण को परावर्तित किरण कहते हैं। फिर चौथा परिभाषा बोलेंगे, आपति, आपतन बिंदु से खींची गई लंब रूप रेखा, आपतन बिंदु से खींची गई लंब रूप रेखा को अभिलंब कहते हैं, इसे यन से दर्शाते हैं। अब देखिए अभिलंब और आपतित किरण, तो आपतित किरण और अभिलंब के बीच बने कोण को आपतन कोण कहते हैं। अभिलंब तथा परावर्तित किरण के बीच बने कोण को परावर्तन कोण कहते हैं। I hope आपको यह समझ में आ गया होगा।
एक चीज इसमें नोट जानिए कि प्रकाश के परावर्तन में जो चाल होता है वो चाल नियत होता है, यानी प्रकाश के परावर्तन में जो चाल होती है वो चाल क्या होती है, नियत होती है। इतना ध्यान रहे, प्रकाश के परावर्तन में चाल क्या होती है, नियत होती है। और चाल नियत होने के कारण जहां हम लोग प्रकाश के परावर्तन का दो नियम पढ़ते थे, वहीं पर हम क्या करेंगे, अब तीन नियम समझेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ तक समझ में आ गया। शॉर्ट स्क्रीन लेना तो ले सकते हैं, आगे हम इसके नियम पे चलते हैं। हो गया, चलिए आपतन बिंदु लिख दीजिए। ठीक, प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं ऐसा कहा गया है, लेकिन हम हमने निम्न नियम लिखेंगे। प्रकाश के परावर्तन के निम्न नियम है। पहला नियम इसका है आपतित किरण, आपतित किरण परावर्तित किरण व अभिलंब तीनों एक ही तल पर है। ये पहला नियम हो गया। दूसरा नियम, आपतन कोण, आपतन कोण तथा परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं, मतलब कोण आई बराबर कोण आर हो गया। तीसरा नंबर लिख सकते हैं कि तीसरा नियम है परावर्तित, परावर्तित किरण की आवृत्ति व चाल नियत रहती है। अब समझ में आया ना, ये जो परावर्तित किरण है ना, इसकी जो आवृत्तियाँ हैं जो वापस जा रही है, बार बार आवृत्तियाँ कर रही हैं, और वो इसकी चाल हमेशा क्या होती है, नियत होती है। तो परावर्तित किरण की आवृत्ति व चाल क्या होती है, नियत होती है। इस तरह हमने प्रकाश के परावर्तन का जहाँ नौ, दो नियम पढ़े थे, अब हमने कितने नियम समझ गए, तीन नियम समझ गए। कोई दिक्कत इसमें नहीं है। शॉर्ट स्क्रीन लेना तो ले लीजिए, क्योंकि हम इसको अब मिटकाने जा रहे हैं। हो गया ना, तो नियम समझ गया ना, आपतित किरण और परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल पर होते हैं। आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं। परावर्तित किरण की आवृत्ति व चाल क्या होती है, नियत होती है। ठीक, इस तरह हमने समझ लिया। अब हम चलेंगे प्रकाश के परावर्तन के प्रकार। प्रकाश के परावर्तन के प्रकार है, प्रकाश के परावर्तन का क्या है, प्रकार है, प्रकार। ठीक, तो प्रकाश के परावर्तन का जो प्रकार होता है वो परावर्तक पृष्ठ के प्रकृति के आधार पर बटा है। यानी परावर्तक पृष्ठ की जो प्रकृति होती है, उसकी प्रकृति का मतलब हुआ कि परावर्तक पृष्ठ चिकना है कि परावर्तक पृष्ठ खुरदुरा है, तो उसके प्रकृति के आधार पर उसको दो भाग में बांट दिया गया है। पहला भाग है नियमित प्रकाश परावर्तन, जिसको कहा जाता है रेगुलर रिफ्लेक्शन। ठीक, तो देखिए रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है, सिंपल सी बात है कि जब प्रकाश, क्या बोला गया, जब प्रकाश का परावर्तन किसी चिकने पृष्ठ से होता है, जब प्रकाश का परावर्तन किसी चिकने पृष्ठ से होता है तो प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात, प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात किरणें एक दूसरे के क्या हो जाती हैं, समांतर हो जाती हैं। कैसे, देखिए यहाँ पर ये मान लीजिए बना है आपका चिकना सतह, बन गया कौन सा सतह, चिकना सतह बन गया। ठीक, अब चिकना सतह बनने के बाद क्या हुआ कि हमने बोला कि जब प्रकाश की किरणें, ध्यान दीजिएगा, ये प्रकाश की किरणें गिर रही है, ठीक, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि ये जो प्रकाश की किरणें गिरी है, तो ऐसी घटना तो प्रकाश का परावर्तन होता है। तो बोला गया जब प्रकाश का परावर्तन किसी चिकने पृष्ठ से होता है, तो ये प्रकाश का परावर्तन घटना दिखाई गया है। जो फिगर दिखाई दे रहा है ये किसका है, प्रकाश के परावर्तन का है। कि जब प्रकाश का परावर्तन किसी चिकने पृष्ठ से होता है तो प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात एक दूसरे की क्या हो जाती है, समांतर हो जाती है।
तो ये हो गया आपका पहला प्रकार। दूसरा है अनियमित प्रकाश परावर्तन, जिसको बोलते हैं इरेगुलर रिफ्लेक्शन। इसमें कह रहा है कि जब प्रकाश का परावर्तन किसी खुरदुरे पृष्ठ से होता है तो प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात विभिन्न दिशाओं में क्या होती हैं, फैल जाती हैं। मतलब अब हमें प्रकाश का परावर्तन किस पृष्ठ पे दिखाना है, खुरदुरे पृष्ठ पे दिखाना है। ये बन गया आपका खुरदुरा पृष्ठ, है ना। अब इस खुरदुरे पृष्ठ पे जब प्रकाश की किरणें गिरेगी तो यहाँ भागेगा, ये गिरा यहाँ जा रहा है, ऐसे गिरा यहाँ जा रहा है, है ना। तो कहने का मतलब कि जब प्रकाश का परावर्तन किसी खुरदुरे पृष्ठ पर होता है तो प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात विभिन्न दिशाओं में क्या होती हैं, फैल जाती हैं। इसे बोला जाता है अनियमित प्रकाश का परावर्तन। और इस पर दो एक क्वेश्चन भी बनते हैं कि हम अखबार पर, अखबार यानी जो न्यूज़पेपर होता है, न्यूज़पेपर को सस्ते कागज़ पर क्यों छापा जाता है? क्यों छापा जाता है? इसलिए छापा जाता है ताकि अखबार इसलिए सस्ता पेपर होता है कि रद्दी होता है कि उस पर जब प्रकाश की किरणें का परावर्तन होगा तो वह सभी दिशाओं में विसरित हो जाएगा, फैल जाएगा, और जिससे हमें अखबार का छोटा सा छोटा अक्षर हम आसानी से क्या करेंगे, पढ़ लेंगे। इसी प्रकार कमरे की खिड़की में लगा जो है खुरदुरा कांच जो होता है वो सूर्य के प्रकाश को क्या करता है, विसरित कर देता है, जिससे कांच को देखने पर हमारी आंख का जो रोशनी होता है आसानी से हम उसको क्या करते हैं, देख लेते हैं और आंख हमारा चकाचौंध नहीं होता है। तो इससे स्पष्ट होता है कि हमारा जो है अनियमित प्रकाश का जो परावर्तन होता है वह अखबार का क्या होता है, सस्ता व खुरदुरा कागज होता है। ठीक, क्लियर हो गया यहाँ तक। इसी में एक आता है पॉइंट आपका, प्रकाश की उत्क्रमणीय होती है। ध्यान दीजिएगा, प्रकाश यहाँ पर समझ लीजिए, प्रकाश का उत्क्रमणीयता, प्रकाश की उत्क्रमणीयता, प्रकाश की उत्क्रमणीयता ये कहा जाता है कि जब प्रकाश का परावर्तन की जो घटना होती है तो उसमें परावर्तित किरण को आपतित किरण कर दिया जाए और आपतित किरण को परावर्तित किरण कर दिया जाए तो उस समय प्रकाश का उत्क्रमणीयता होता है। कैसे, जरा देखिए इसको। हो गया तो इसको शॉर्ट स्क्रीन ले लीजिए, फिर हम समझा दें इसको। हो गया। प्रकाश की उत्क्रमणीयता, हाँ, प्रकाश की उत्क्रमणीयता प्रकाश की उत्क्रमणीयता है, रिवर्सिबल ऑफ लाइट बोलते हैं। कैसे कि जब प्रकाश का परावर्तन होता है, तो मैं बोला कि जब प्रकाश के परावर्तन की घटना के समय यदि हम आपतित किरण को परावर्तित किरण कर दें, परावर्तित किरण को आपतित किरण कर दें, तो उस समय बन जाता प्रकाश का उत्क्रमणीयता। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ फिगर बनाया, ये हो गया आपतित, ये हो गया परावर्तित, ये हो गया अभिलंब। क्लियर हो गया ना? ये हो गया आपका आपतित और ये हो गया परावर्तित, और ये तो जान ही रहे हैं अभिलंब है, ये आई है और ये क्या है, आर है। क्लियर हो गया? यहाँ पर तीर लगा दीजिए, क्लियर हो गया। अब इसी को यदि हम सेम यही बनेगा फिगर, सेम यही फिगर रहेगा, है ना, ये अभिलंब हो गया। ठीक, अब ये जो आपतित है इसको हम क्या बना दें, परावर्तित बना दें, और इसको बना दें क्या, आपतित बना दें, बन गया ना। तो यहाँ पर क्या हुआ कि एक कोण हो गया आई, एक कोण हो गया आर, एक कोण आई और एक कोण क्या हो गया आर हो गया। तो इस प्रकार की घटना यदि होती है तो प्रकाश का उत्क्रमणीयता कहा जाता है कि प्रकाश के परावर्तन के समय आपतित किरण को हम परावर्तित कर दें और परावर्तित किरण को क्या कर दें, आपतित कर दें। आपतन कोण को हम, बाकी तो आपतन कोण आई रहेगा और परावर्तित कोण और अभिलंब के बीच में बना कोण क्या होता है, आप परावर्तन कोण होता है। तो इस तरह हमने क्या किया, समझ लिया कि प्रकाश की उत्क्रमणीयता क्या होती है। ठीक, I hope आपको यह समझ में आ गया होगा। इस पर आधारित प्रश्न भी आते हैं। प्रश्न तो जैसे नॉर्मल है, मैं पढ़ दे रहा हूँ। यदि किसी समतल पृष्ठ पर आपतित किरण और अभिलंब के बीच 60 अंश का कोण बनता, पहले ध्यान सुनिए क्या बोले हैं। यदि किसी समतल पृष्ठ पर आपतित किरण और अभिलंब के बीच 60 अंश का कोण बनता है, यदि किसी समतल पृष्ठ पर, ये समतल पृष्ठ है ध्यान दीजिएगा, यदि किसी समतल पृष्ठ पर आपतित किरण और अभिलंब के बीच 60 अंश का कोण बनता है तो परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच कितने अंश का कोण बनेगा, 60 ही बनेगा, क्योंकि प्रकाश के परावर्तन का द्वितीय नियम ये कहता है कि कोण आई बराबर कोण आर। अगर ये 60 अंश है तो ये भी कितने अंश का होगा, 60 अंश का ही होगा। तो I hope आपको यह समझ में आ गया होगा। हमने आपको इस वीडियो में प्रकाश का गुण, प्रकाश का स्रोत, प्रकाश का माध्यम और प्रकाश का किरण, प्लस इसके साथ प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश के परावर्तन का नियम, प्रकाश के परावर्तन के प्रकार और प्रकाश का उत्क्रमणीयता समझा दिया। ठीक है।